Hello students, I again welcome you all to my YouTube channel CA Romil Jain. और आज का ये वीडियो में मैं कुछ आपको पढ़ाऊँगा नहीं, मैं आपको सिर्फ एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन बता रहा हूँ which has been issued on fourth May 2020, ठीक है ना। ये एक official gazette notification है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जिसने फोर्थ मई को निकाला है। और ये notification quite students quite important है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो अभी या तो टेंथ से क्लास इलेवेंथ के अंदर आए हैं या फिर ट्वेल्थ परस्यू कर रहे हैं, ठीक है ना। हाँ, ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट एग्जाम दे चुके हैं उनकी, उनके लिए नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा यूजफुल है नहीं, बट वो सारे स्टूडेंट जो टेंथ टू इलेवेंथ आए या ट्वेल्थ का एग्जाम अगर अभी स्टार्ट करी आपने ट्वेल्थ क्लास की तैयारी, तो आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। और इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको समझ में आ जाए इंस्टीट्यूट ने क्या एक बहुत बड़ा चेंज होने जा रहा है जो गवर्नमेंट ने, अ, आज से कुछ टाइम पहले हम लोगों ने भी काफ़ी बार प्रपोज किया था। मैं आपको एक वीडियो का लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस वीडियो को देखना तो आपको लगेगा कि हाँ, मैं आज से चार से पाँच महीने पहले ही मैंने इंस्टीट्यूट को ये बात बोली थी, काफ़ी बार हमने मेल किया था, बट शुक्र है कि इंस्टीट्यूट ने अब एक बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया है और जो गजट ऑफ इंडिया के अंदर नोटिफिकेशन पब्लिश हो चुका है, ठीक है ना। ये भी एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन जो 45 डेज के बाद एक फाइनल रूल के फॉर्म में आ जाएगा आपके सामने। बट अभी आप जरूर समझना, अगर आप टेंथ टू इलेवेंथ स्टूडेंट हैं या ट्वेल्थ परस्यू कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा और वो सारे स्टूडेंट जो फ्यूचर में सीए करना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो ये वाला, ठीक है ना। ये नोटिफिकेशन आया है फोर्थ मई 2020 को और ये नोटिफिकेशन क्या कहता है तो ध्यान से आप पूरा एक बार देखना। मैं हिंदी नहीं, मैं इंग्लिश कन्वर्सेशन आपको अच्छे से समझा देता हूं। द फॉलोइंग ड्राफ्ट, ध्यान से देखना एक बार बेटा। The following draft of regulation, ये तुम्हारे काम का नहीं, is hereby given. 45 days के बाद ये एक प्रॉपर वे में पब्लिश हो जाएगा और रूल बन जाएगा, ठीक है ना। विद इन 45 डेज अगर आपको कुछ भी इंस्टीट्यूट को सजेशन देना है इस नोटिफिकेशन पे आप दे सकते हो। अब ये नोटिफिकेशन बोलता क्या है तो वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, बहुत डिटेल में समझाता हूँ मैं क्या नोटिफिकेशन कह रहा है ये वाला, ठीक है ना। देखो ये नोटिफिकेशन क्या बोल रहा है, तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। For the words and figure appeared in senior secondary ten plus two, the words and figure pass the class 10 shall be substituted, ठीक है। ये क्या मतलब मैं समझा रहा हूं, पूरा ध्यान से देखना, एंड तक देखोगे तो समझ में आ जाएगा। एक पॉइंट, अब इसका मतलब क्या हुआ, मैं सबसे पहले इसका मतलब बताता हूं। देखो क्या हुआ था बेटा, अभी पहले इंस्टीट्यूट तुमको ध्यान होगा सीपीटी करके एक सीए का एंट्रेंस एग्जाम होता था। वो सीपीटी को सीए इंस्टीट्यूट ने क्या किया, ओवर द पीरियड उस सीपीटी को 1 जुलाई 2017 को CA foundation के नाम से इंस्टीट्यूट ने स्टार्ट करा था। मतलब 1 जुलाई को इंस्टीट्यूट ने सीपीटी बंद कर दिया था और उसको CA foundation में कन्वर्ट कर दिया था। अब क्या होता था, कोई ऐसा बच्चा जो सीपीटी के अंदर, अगर आप सीपीटी के थ्रू जाते थे तो आप टेंथ पास होते ही आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते थे सीए एग्जाम्स के लिए।
आपका टेंथ का एग्जाम आपने पास किया, आप सीपीटी एलिजिबल होने के लिए फाइट होते थे after you pass class twelfth. मतलब जैसे आपने ट्वेल्थ पास किया तो ट्वेल्थ आपको ध्यान है आपका एग्जाम मार्च के अंदर होता है। मार्च के बाद आप उसी साल के अंदर जून के अंदर एग्जाम दे सकते थे आफ्टर पासिंग क्लास ट्वेल्थ। मतलब आपने जिस साल ट्वेल्थ पास किया उसी साल आप जून के अंदर सीपीटी का attempt दे सकते थे, पुराना रूल था। CA FOUNDATION में इंस्टीट्यूट ने 1 जुलाई 2017 को चेंजेस क्या किया था, टेंथ पास का रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया था। और वही बच्चा जो ट्वेल्थ अपीयर्ड हो चुका है या ट्वेल्थ पास हो चुका है, ट्वेल्थ अपीयर्ड और ट्वेल्थ पास ही CA FOUNDATION का रजिस्ट्रेशन करा सकता था। और उसका जो पहला attempt मिलता था ना, अगर आपने ट्वेल्थ का एग्जाम मार्च में दिया है ना, तो आपको पहला attempt मिलता था in the month of November. मतलब आपको छह महीने का वेट करना पड़ रहा था फाउंडेशन एग्जाम देने के लिए। मेरी बात समझे आप? तो अभी इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, हम इंस्टीट्यूट को काफी बार ये चीज बोलते थे कि CA FOUNDATION का attempt ट्वेल्थ वाला बच्चा टेंथ वाले बच्चे को आप रजिस्ट्रेशन करना अलाउ करो और ट्वेल्थ वाले बच्चे को आप मार्च के बाद इमीडिएटली मई में एग्जाम देने का अलाउ करो। बट सीए इंस्टीट्यूट ने क्या बोला, नहीं हम छह महीने का गैप देंगे और बच्चा November में एग्जाम दे सकता है। तो काफी टाइम से हमने इंस्टीट्यूट से इस बारे में लड़ाई भी करी, इंस्टीट्यूट को काफी बार हमने मेल भी लेके इस चीज को लेके, और मैंने तो एक प्रैक्टिकली वीडियो भी शूट किया था, आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना। अब बहुत अच्छी बात है कि इंस्टीट्यूट ने अमेंडमेंट क्या किया कि CA FOUNDATION अगर बच्चे को एग्जाम देना है तो 2021 से, आने वाले साल में 2021 से वो बच्चा अगर टेंथ पास है तो भी रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। मतलब जो पहले रूल था ना, अभी दो साल जो रूल चला था कि ट्वेल्थ अपीयर्ड बच्चा ही रजिस्ट्रेशन करा सकता है, वो रूल इंस्टीट्यूट ने चेंज कर दिया। उसमें यह बोला कि अगर आपका सिर्फ टेंथ पास है तो भी आप रजिस्ट्रेशन वैलिड है, और अगर आपका टेंथ पास के बाद आपका जो पहला attempt है, पहले मैंने क्या बताया CA FOUNDATION का पहला attempt ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट को कब मिलेगा बेटा, November मिलता था। CA FOUNDATION का ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट को पहला attempt कब मिलता था, November. बट अब ये ध्यान रखना, ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट को CA FOUNDATION का पहला attempt मई के अंदर मिलेगा, कब से, 2021 में। मतलब CA FOUNDATION के लिए आपके पास जो प्रिपरेशन का टाइम है ट्वेल्थ के बाद, वो एक महीने का ही टाइम है। मेरी बात समझ में आई? मतलब जहां पहले आपके छह महीने खत्म हो रहे थे ना, वहां इंस्टीट्यूट अब आपको सिर्फ एक महीने का टाइम देगा। लेकिन इससे आपके लिए सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आपके छह महीने बच जाएंगे। अब छह महीने बचेंगे तो सही, लेकिन आपको ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि you need to start your preparation right from class 11, तभी जाके आप CA FOUNDATION की प्रिपरेशन कर पाओगे। अगर आप ऐसा सोचते हो कि मैं CA FOUNDATION की प्रिपरेशन ट्वेल्थ के बाद छह महीने बाद करूंगा तो वो पॉसिबल नहीं होगा जो अभी चल पाएगा। मतलब अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हो और ये टारगेट है कि आपको ट्वेल्थ के बाद सीए का एग्जाम देना है, तो माइंड दिस थिंग कि आप इलेवेंथ के साथ आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी और एग्रेसिव प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि सीपीटी का कोर्स तो बहुत छोटा होता था बट CA FOUNDATION का कोर्स बहुत लेंदी है।
आप ऐसा सोचो कि एक महीने में ट्वेल्थ के बाद प्रिपरेशन हो जाएगी तो नहीं हो पाएगी। गेटिंग माय पॉइंट? तो स्टूडेंट ये एक बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है और it is a golden opportunity for you to save 6 month. But वो तभी हो पाएगा जब आप अपनी पढ़ाई इलेवेंथ के साथ स्टार्ट करोगे, पैरेलल ट्वेल्थ के साथ स्टार्ट करोगे। थोड़ा मेहनत लगेगा बट वो मेहनत आपको छह महीने आपके पूरे के पूरे बचा देगी। आगे इस नोटिफिकेशन में क्या बोला है, क्लियरली ये बात बोला है कि टेन प्लस टू के अलावा आप अगर टेंथ क्लास है तो भी आप सब, तो भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। उसके बाद इंस्टीट्यूट ने क्या बोला है कि ऑन और बिफोर फर्स्ट डे ऑफ जनवरी और फर्स्ट डे ऑफ जुलाई, मतलब आपको रजिस्ट्रेशन कब कराना है, अज्यूम करो आपको मई 2021 का attempt देना है, तो अगर मई 2021 का attempt देना है तो आपको लेटेस्ट ध्यान रखना 1 जनवरी 2021 के पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा अगर मई का attempt देना है तो। सब्जेक्ट टू कंडीशन आप टेंथ पास होने चाहिए। ट्वेल्थ आप जिस साल दे रहे हो, एग्जाम ट्वेल्थ के बाद ही दे सकते हो, एग्जाम ऐसा नहीं आप इलेवेंथ में दे सकते हो, एग्जाम ट्वेल्थ एग्जाम देने के बाद ही दे सकते हो, बट एक महीने के अंदर अंदर दे सकते हो। तो registered with board of study on first day of January और July to be held in month of May और जून और as compare with other requirement as may be council from time to time, ठीक है ना। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है जो इंस्टीट्यूट ने दिया है और मेरे को ऐसा लगता है कि वो सारे बच्चे जो अब सीए करना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि डायरेक्टली आपके छह महीने से, आ, छह भी नहीं बोलता हूं मैं, छह महीने तो एग्जाम के और दो महीने अगली बार रिजल्ट के, तो आपके टोटल एट मंथ्स का टाइम प्रॉपर पूरा का पूरा सेव हो रहा है। तो अगर आप सीए का एग्जाम देना चाहते हो in the month of twelfth, after एक महीने बाद देना चाहते हो, तो स्टूडेंट ध्यान रखना इलेवेंथ और ट्वेल्थ के साथ पढ़ाई स्टार्ट कर देना। एक महीने के अंदर CA FOUNDATION तैयारी हरगिज नहीं हो पाएगी। सीपीटी की हो जाती थी बट CA FOUNDATION की हो नहीं पाएगी, ठीक है ना। और कुछ भी डाउट्स हो मेरे को अपने कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, मैं कोशिश करूंगा आपको अगले वीडियो में बना करके उसके डाउट सारे सॉल्व करूंगा। कोई भी कंफ्यूजन हो मेरा व्हाट्सअप नंबर है double nine two nine four double one three six one, आप मेरे को फ्रीली व्हाट्सअप कर सकते हो इस नंबर पर, मैं आपको सारी चीजें क्लियर कर दूंगा, ठीक है बेटा। चलो, thank you all of you.